हिंदुस्तान जब आजाद हुआ था तब हमारे देश ने ना तो सेकुलर सब्द कभी सुना था और ना ही सेकुलरिजम और ना तो इससे दू-दू तक हमारे कोई वास्ता हुआ गता था उसके बाद आती है इंद्रा गांदी की सरकार उन्होंने पहले तो Constitution में सेकुलर सब्द भूसेडा जिसके बाद पहले हमारे देश सेकुलर बना उसके बाद हमारे देश के लोग उसके बाद तयोहार लेकिन फूली एक कट्रपंतियों का और पुड़गरगी का तयोहार है और अब तो ठालत ये हो गए कि encounter भी सेकुलर और कट्रपंती हो गए हैं और यह नहीं परिवासा दिया है एक वारते से कॉंग्रेस और सुप्रिया श्रीनेत ने तर प्रदेश के सारे नियाया ले सारे सेशन्स कोट सारे डिस्ट्रिक कोट हाई कोट की दोनों बेंचे बंद हो जाएंगी और अब यूपी के स्टीफ के चीफ अमिताब कहां जा रही है कानून वेवस्था उतर प्रदेश की अभी सुप्रिया जी ने बोला कि न्याय का अबॉर्शन किया जा रहा है सुप्रिया जी महराष्टा में संजर राउत ने अब जब बाबा सिद्धी की अध्या हुई तो ऑन रेकॉर्ड आज तपे स्क्रेट्मेंट च कर जब से यूपी में गोपाल के हत्यारों के एंकाउंटर हुआ है तब से ही सपा कॉंग्रिस और इनके चम्चो में चीफचिलाट और दद का महले मतलब लॉरेंस बिस्नोई का एंकाउंटर कराने के लिए ये लोग मरे जा रहे हैं सुबह साम दुआएं कर रहे हैं और इस डिवेट में इस बैस में खुद देखिए अखिले शादव या रोप लगा रहे हैं कि अपनी सरकार की नाकामी शिपाने के लिए ये एंकाउंटर योगी सरकार ने किया है आपका जवाब देखें एंकाउंटर के नाम पर दंगाई बचाओ अलाइंस फिर से काम पर अभी हमने पुलिस का ओफिशल वर्जन एक नहीं तीन तीन बार सुना यूपी एस्टियर से सुना एस्पी भराइट से सुना डीजीपी से सुना पर पुलिस की बातों पर यकीन नहीं करना है और पर अगर पुलिस जवाबी फाइरिंग कर दे तो पुलिस की जवाबी फाइरिंग पर भरोसा ने आजए राई जी ने भी बोला ही ये फेक एंकाउटर है वैसे तो इसमें आपको प्रोटोकॉल पता है कि एने चार्सी की जांच और जुडिशियल मैजिस्टेट की जांच ह होवे मरे हमारे साथ जो पैनलिस्ट बैठे हैं उसमें से एक ने नक्सलियों को जब छटिशगड में वह एक इंकाउटर हुआ तो शहीद बोलने का काम सुप्रिया श्रीनेत ने बोला था सेना के अध्यक्ष को सडक का गुंडा बोला था यूपी एटीस ने जब कनेया कुमार जो कॉंगरस के टिकेट पर चुनाव लड़े हैं और जो मारते हैं एंकाउंटर में जब एक स्थिती पैदा हो जाती है तो वो दरसल हत्यारे हैं ये कॉंगरस की ऑफिशल सोच है आखरी मैं मैं बताना चाहता हूँ आप इन से पूछे अभी तो तीन-चार द वहाँ पर MIM के केस खतम किये जाए दंगाईयों के ये भीकेहदीपरसाद का बैयार हुबली रायट्स में दंगाईयों के केस MIM के खतम किये क्या वहाँ पर रिष्टा करना है नया कायम उनको 175 SDPI के दंगाईयों के केस इन्होंने खतम किये ताहिर हुसेन पर जब आरोप वहाँ के हो मिनेस्टर ने बोला कि ये एकसीडेंटल है मतलब कि 52 लोग हत्यार से मारे गए उनके उपर चोट हुई पत्थर बरसाए गए और करनाटका के होम मिनिस्टर क्या बोलता है ये एकसीडेंटल है तो मुझे लगता है कि आज सोच बहुत साफ है कि वोट बैंका मि का चितरी मोरगोड कर सकतिक आप मैने आपकी रिपोर्ट वड़ी ध्यान से मेरे बारे में कुछ पी का गया मुझे नी लगता कि डृवडी बरबाद करूँगी इनके मूलत कर लेकिन आपकी रिपोर्ट में कुछ बाते कही गई वो बाते कहने से उनका जवाब देने से पहले दो चीजे कहना चाहती हूं योगी आधितिनाथ को उत्तर प्रदेश की सत्र का तुरंत आपातकाल सेशन बुलाना चाहिए और एक पारित करना चाहिए एक लाइन का द्यादेश पारित करवाए वो और यहां पर भेज दे कि उत्तर प्रदेश के सारे न्याया ले सारे सेशन्स कोट सारे डिस्ट्रिक लेंचे बंद हो जाएंगी और अब यूपी के स्टीएफ के चीफ अमिताव यश वो नियाये प्रकृतिया चलाएंगे क्योंकि नियाये का अबॉर्शन यूपी में लगातार हो रहा है मैं इससे पहले की कुछ और बोलूँ मैं एक चीज और बोलना चाहती है हत्या होने के बाद अगले दिन वहाँ पर आखजनी हो रही है वहाँ पर दुखाने जलाई जा रही है और शाम को उत्तर प्रदेश के ADG लोग एन ओर्डर को आकर मतलब महकमे का दूसरा सीनियर मों सधिकारी आकर गन लहराते हुए कहता है रोको रोको मारो मारो यह कहा ले जा रहे हम पुलीस वेवस्ता को मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि आपको यह भगदी फिल्म की स्क्रिप्ट नहीं लगती है कि एक के बाद एक ऐसा होता जा रहा है कहा जा रही है कानून वेवस्ता उतर प्रदेश की और अगर इसी तरह से कानून वेवस्ता चलेगी तो आप नियायायलो पे ताला लगा दीजिए क्योंकि आप वस्तुता वही काम कर रहे है मतलब की राम गोपाल मिष्elt की गलती ये थी कि उसने एक हरा जंड़ा उतार। तो उसकी गुस्ता के जंड़े की एक ही सज़ा गोली मार देना। उसकी गलती थी, चलो मान ले ते की मां ले ठी की मस criança, मुज़ित के सामने म्यूजिक बजया रोगा, तो घुस्ता के म्यूजिक और घुस्ता के و द्यूजिक के एक इसאני उन्याइए का म३र! बाई हो रही है इन लोगों के उपर तो यह न्याय है न्याय क्या है कि अगर आप music बजा दोगे मस्जिद के सामने डीजे बजा दोगे तो आपके हत्या कर दी जाएगी हरा जंडा उतार दो मान लो उतार दिया उसने तो गोली मार के जान ले लोगे यह संविधान की बात है क दूसरी बाद मुझे अभी सुप्रिया जी ने बोला कि न्याय का अबॉर्शन किया जा रहा है सुप्रिया जी महराष्टा में संजर राउत ने अब जब बाबा सिद्धिकी की अत्या हुई तो ऑन रेकॉर्ड आज तक पे स्क्रेट्मेंट चला है उन्होंने बोला मर्द म रविंद्र आंगले सचिन वजे जिनको बचा रहे थे बोल रहे थे उसामा से पुलना मत करो महराष्टा नंबर वन था इन एंकाउंटर में और उनकी सरकार जो है करती थी कि एंकाउंटर बिल्कुल सही हो रहा है यह उनका एंकाउंटर का हिस्ट्री अभी आपने बताया क मुलायम सिंग जी के जमाने में 499 एंकाउंटर देच वी मायवती जी के जमाने में 261 एंकाउंटर देच वी और योगी जी के साथ साल के कारिकाले में 200 या कुछ ऐसी एंकाउंटर देच वी तो वो एंकाउंटर सेकुलर एंकाउंटर और आज जो एंकाउंटर हो रहा है उ एक बार तो बताईए आप तो उदारबाद का सबसे बड़ा केका लेकर कॉंग्रेस और इंडिया लाइन्स गूमता है तो बताईए ये मुस्लिम एरिया क्या होता है जहां पर हिंदु यात्रा निकले चाहे बंगाल में निकले चाहे तेलंगाना में निकले तो MIM के case कौन वापिस लेता है यह करना टेका में हिंसा हुई वो accidental था यह कौन सा होगिस करता है और आती बाद उसको संभालने की जिम्मेदारी ना तो Congress की थी ना समाजवादी पार्टी की उसको संभालने की जिम्मेदारी तो आपकी पार्टी की सब्सक्राइब देश में मॉडल है अंजना जी और आज तक जो है दोनों मॉडल की तुलना भी करें एक मॉडल यह है कि मांडिया डिस्ट्रिक्ट में करनाटका के 52 लोग गनेश-पूजन-यात्रा के समय पर उन पर हमला होता है हो मिनिस्टर आकर कहता है कि यह एक्सिडेंटल था M.I.M. के केस वापिस होते हैं दंगाईयों के केस वापिस होते हैं यहाँ पर दुर्भागे पूरवश यहाँ पर एक हत्या होती है उनकी पत्नी जिसके बारे में अनुराग जी जिकर कर रहे थे उन्होंने कहा कि उनके साथ कठोर से कठोर व्यवार होना चाहिए उनको पकड़ा जाता है और पकड़ते समय जब उनके उनसे बरांदगी के लिए ले जाते हैं तो उनके उपर फायरी होती है गोलीबारी होती है किसी के उपर कोई ढिलाई नहीं होती है तो यहाँ पर ये जो है ये तो पुलिस व्यवस्ता पर सवाल जो हो मिनिस्टर क्लीन चेक दे दे दंगाईयों को वो तो बहुत अच्छा है और फिर से सवाल दो रहा था और क्योंकि एक लास बाद अंजरा जी 10 सेकंड उसके बाद नहीं बोलो दसेकंड हाँ सुनिए ये सुप्रिया का बयान च्छटिस गड़ में जब इनकी सरकार्ती एंकाउंटर हुआ सुप्रिया का बयान जैसे अनुराग ने अन्याय होता है न लोग के साथ कहता है ये सुनिए सुरक्षा कर्मी केवल खायल हुए थे कोई हमारे पुलिस वाले या एसी आर पीफ के लोग की जान ने गई थी मरे केवल नकसल आतंकी थे उनको सुप्रिया नकसली को शहीद बोला था सुप्रिया श्रिने आपने 20 सीट आएगी बीजेपी के बोला था और फिर नाम बदलन मैं शैजाद कुनावाला हूँ अपनी बात को कभी मैं अभी देखो सैजाद कुनावाला अपनी बात को बदलने वालों में से हो या फिर ना हो वो अलग बात है लेकिन सुप्रिया श्रिने वो नाम है जो की एक मिनिट के अंदर ही अपनी बात से पलट जाती है एक पल में ह अपनी बात से मुक़ जाती हो और पूरी तरह से ही मुक़ जाती हो शायद इसी बज़े से अभी एंकरिंग करते करते अगले दिन ही ये बंदी इलेक्शन लड़ने को तैयार हो जाती है को अंग्रिस पार्टी जॉइन कर लेती है और इसी तरह की बहुत सारे किस्से इसकी बिश्वस्नियत आपर वी सवाल खड़ा रहता है अम्मी शाही खड़ा रहता है बंकि आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट कर जरू बताएं जल्द मिलते हैं किसी नए वीडियो में नेट अपके साथ तब तब गुडबाय नमस्कार जैहन